गुड मॉर्निंग गाइस, आज दिखाने जा रही हूँ मैं कि एक पाम से हम अनेक कैसे बना सकते हैं। तो देखिए आज मैं किस तरह से एक से अनेक पाम को आगे कन्वर्ट करूँगी। जैसे मैंने दो साल पहले परचेज़ किए थे गमले तो उसमें से कितने निकलते अभी देखती हूँ मैं। बने रहिए आप वीडियो में मेरे साथ। तो किस तरह से बढ़ते हैं एक पाम से अनेक, ये देखें इस तरह से। तो अब गमले में मिट्टी खोदती हूँ मैं ढंग से और इसमें खाद मिला करके फिर एक एक करके वन बाय वन इसमें लगाते जाएँगे हम। और इसी तरह से आप एलोवेरा को भी बढ़ा सकते हैं, एक से बाद एक गमले को अच्छी तरह से खाली करें और इस मिट्टी को अच्छी से खोदें और फिर डालें इसमें। थोड़े थोड़े छोटे छोटे पत्थर भी डालें ताकि मिट्टी बिल्कुल ना जम जाए इस पर फिर ऑक्सीजन नहीं आएगी प्लांट्स में। तो थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी पत्थर ज़रूरी डालने गिट्टियाँ जैसी तो उसकी वजह से थोड़े गिट्टियों वाली मिट्टी डालें और थोड़ी सी रेत भी डालनी है इसमें क्योंकि जड़ों को जो है सारे में फैलने के लिए खुली जगह चाहिए तो रेत ढीली होती है तो इसमें जड़ें आसानी से फैलती और आपका पौधा पौधा जो है अच्छे से ग्रो होगा। तो इसकी ग्रोथ जो है बहुत अच्छी होगी। तो इस तरह से अपने एक पाम से अनेक बनाएँ, अपने दोस्तों को गिफ्ट करें और ये ऑक्सीजन के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। ये है Indoor plants तो एक से अनेक बने हैं, मेरे बने इसके बाद पाँच एक्स्ट्रा निकले तो पाँच गमले भरे मैंने दो पाम के उससे निकाल के और मेरे बने हैं पाँच एक्स्ट्रा। तो देख सकते हैं आप, हर कमरे के लिए बहुत ही ज़्यादा हो गए तो एक बार परचेज़ करें आप पाम को, उसके बाद अपने आप बढ़ते जाते, इससे बहुत सारे बनते जाएँगे। तो बहुत ही अच्छा होता है, शुभ भी माना जाता है और कई कई जगह पे तो इसकी पूजा भी करते हैं पाम की, माता की फ़ोटो के आसपास रखते हैं और बाकी इससे ऑक्सीजन भी होती है, एलोवेरा भी हमारी, जैसे हम नींद में सोए होते तो हमारे विषैले तत्व जो निकलते हैं वो अपने अंदर अब्ज़ॉर्ब कर लेता है एलोवेरा और इससे भी हमें बहुत अच्छी ऑक्सीजन मिलती है फ्रेश बिल्कुल। तो अपने सराहने के पास भी ज़रूर लगाएँ एलोवेरा का गमला। बाकी इसका जेल बहुत काम आता है फेस पे भी, बालों में भी लगा सकते हैं आप। इसको सैलेड के तौर पे खा भी सकते हैं। गर्मियाँ रही इसकी तासीर ठंडी होती तो बहुत अच्छा है, बालों की ग्रोथ भी बहुत अच्छी होती है, इससे लंबे होते हैं और सिकरी भी ख़त्म होती है। एलोवेरा की तो थी ये, और बाकी मैंने मनी प्लांट लगा रखे हैं दो तीन, दो ये भी अच्छे से बढ़ रहे हैं। और बाकी देख सकते हैं आप इस, इनका हर वक्त ध्यान रखें कब इनमें खाद डालनी है और कब मिट्टी डालनी है और कब कब पानी देना है। और आप वाटरिंग जो है स्प्रे करके भी कर सकते हैं थोड़ा थोड़ा दे जड़ों में, बाकी स्प्रे करके अगर आप कहीं ट्रिप पे जा रहे हो तो इसके नीचे प्लेट्स रखें, सारे गमले के नीचे प्लेट्स रखें, अगर बड़े हैं तो चिलमची रख दें और उसमें पानी डाल दें, एक से दो महीने तक आपके प्लांट जो बिल्कुल भी नहीं सूखेंगे। ये बहुत ही शुभ माने जाते हैं, बट ये है कि मनी प्लांट का भी जो मैं बता रही हूँ शुभ तो है, जैसे बोलते हैं इससे मनी आती है, ऐसा भी कुछ नहीं है। सिर्फ़ कारण यही होता कि इन्हें पालना अच्छे से है। तो आपका मनी प्लांट तो बहुत अच्छे से बढ़ेगा फिर। इसे खाद चाहिए टाइम से, पानी चाहिए तो अपने आप बढ़ेगा ये अच्छे से। और अगर मनी प्लांट में पीले पत्ते हो जाते उनको कट करके किनारे फेंक दे, निकाल दे उसमें से। दाग दाग जैसे हो जाते, जैसे पाला पड़ता है। तो आज मैंने सोचा मैं पाम के बारे में दिखा दूँ, एक से अनेक पाम आप कैसे बना सकते हैं और कैसे अपने घर को सुंदर वातावरण में चेंज कर सकते हैं। जैसे अब गर्मी आ रही बहुत ज़्यादा तो कितनी सफोकेशन होती है और हम एसी लगाते, फ़ैन लगाते, जो हमारे शरीर के लिए भी हानिकारक है। नेचुरल लगाएँ, Indoor plants लगाएँ, ये अच्छे होते हैं बहुत ज़्यादा और ऑक्सीजन देते हमें और एक से अनेक भी बनते, बहुत बार बोला मैंने एक से अनेक तो बहुत अच्छी चीज़ है और एलोवेरा भी अंदर लगा सकते हैं आप मनी प्लांट भी लगा सकते हैं और पाम भी। Indoor प्लांट और मैं किसी दिन जाके और परचेज़ करके लाऊँगी। अच्छे अच्छे Indoor plants ज़रूर लगाने चाहिए हमें और बाकी मैंने सोचा आज मैं साफ़ करके दिखा दूँ गमले भी और एक वीडियो बना दूँ और अच्छा मैसेज जाए सबके लिए, ऑक्सीजन देते प्लांट्स हमें अच्छे होते, ज़्यादा से ज़्यादा लगाएँ। कभी भी किसी को अपने फ्रेंड्स आ जाए आपके घर गिफ्ट देना है तो इससे अच्छी गिफ्ट और क्या हो सकती है जो किसी को आप खुशी दे और जिससे इंसान ऑक्सीजन के बिना तो जी नहीं सकता, ऑक्सीजन दे किसी के लिए तो ये तो बहुत बड़ी गिफ्ट होगी दिल से आपकी। तो इस तरह से वाटरिंग, इस तरह से स्प्रे करके करें इस इनके लीव्स पे, इस तरह से। जब आपके इन पत्तों पे नमी बनी रहेगी पौधों के पत्तों पे तो ये बिल्कुल भी नहीं सूखेंगे, हरे भरे और धूल मिट्टी जम जाती है, इसे भी अच्छे से धो देता है ये स्प्रे सी करके तो साफ़ रहेगा और मनी प्लांट पे कभी धूल मिट्टी ना जमने दे, बस इस तरह से स्प्रे करें। आपके गमले महीने में एक बार तो ज़रूर साफ़ करें बाहर से, जैसे मैंने कपड़े से दिखाया साफ़ कैसे करने हैं। साबुन ले लो आप, सर्फ ले लो, बट इसके अंदर ना डालें, प्लांट सूख सकते हैं आपके, बाहर बाहर से साफ़ करें इस तरह से। देख सकते हैं तो अंदर भी मेरे कितना गंद पड़ा है, तो अभी मैं साफ़ करूँगी इसे। और प्लांट्स की खुशी तो बहुत होती है, कितने अच्छे लग रहे हैं ये देखें। गमले तो ऑलरेडी मेरे पास पड़े थे, मिट्टी भी पड़ी हुई थी, तो परचेज़ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। सारा काम बिना परचेज़ किए हो गया घर में बैठ के। तो जैसे एक पाम से बहुत सारे बन गए तो मुझे ज़रूरत ही नहीं अब परचेज़ करने की भी, बहुत सारे आगे आगे बढ़ते जाएँगे। अब जैसे मैंने ये पांच एक्स्ट्रा लगाए तो एक साल के बाद या दो साल के बाद और इसमें ज़्यादा बढ़ जाएँगे। एक पूरा यानी कि आप पूरा बगीचा तैयार कर सकते हैं, गिफ्ट कर सकते हैं और अपने रिश् किसी भी रिश्तेदार को भी दे सकते हैं जो आपके बड़े दिल के क्लोज़ है उनको दे सकते हैं आप। तो बहुत अच्छे ये देखें इस तरह से मैं साफ़ कर रही हूँ अब सर्फ के पानी से बाहर बाहर से अच्छे ढंग से। जैसे हम बर्तन धोते ऐसे ही करें बाहर बाहर से मल के इसको और अंदर ना लगाए साबुन बिल्कुल भी नहीं। ऐसे ही पानी वाला पोचा, पोचे से साफ़ कर सकते हैं आप अंदर से, बट सर्फ वाला ना डालें क्योंकि प्लांट सूख सकते हैं इस तरह से। ये देखिए इस तरह से चमक उठेंगे आपके गमले और बहुत ही सुंदर लगेंगे। महीने में एक बार ज़रूर क्लीन करें इनको। थोड़ा जैसे बरसात आती तो थोड़ा सा डिटॉल डाल के कपड़े में, पानी के अंदर डिटॉल मिला के फिर उससे पोछा कर सकते हैं आप बरसात में, जैसे कीड़े मकोड़े ना आए या तो ये इस तरह से थे मेरे प्लांट्स। इसके नीचे मैंने छोटी सी कारपेट बिछा दी है क्योंकि पानी तो नहीं निकलता, कम कम देना है पानी आपने और बाकी स्प्रे करके करना है तो कारपेट ख़राब नहीं होगी। कम देना है पानी, अगर ज़्यादा दोगे तो फिर पानी तो ऑलरेडी निकलेगा निकलेगा। तो इस तरह से थी मेरी आज की वीडियो। जो मेरे चैनल पे नए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़रूर लिखें कैसे लगती है मेरी वीडियो। तो मिलती हूँ मैं नए टॉपिक के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस, एंजॉय कीजिएगा और आप भी अपने Indoor प्लांट को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाएँ और बिल्कुल साफ़ रखें। एक महीने के अंदर बहुत ही सुंदर लगते हैं, इससे अंदर कमरे की जो रूम की जो है लुक भी बहुत ही सुंदर लगती है और साथ साथ हमारे को ऑक्सीजन आती है, बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन, मतलब हर बीमारी से दूर रखते हैं ये चीज़ें, तो ज़रूर लगाएं आप इन चीज़ों को। और महीने में एक बार ज़रूर साफ़ करें गमले, आगे पीछे नीचे से भी सारे साफ़ करके और फनैल का पोचा लगाएं नीचे नीचे। जब बरसात आएगी तो कीड़े मकोड़े आते ज़्यादा, तो इसको भी ज़रूर साफ़ करें। और जिनके छोटे बच्चे तो अच्छा खासा ध्यान रखें, अलर्ट रहें, कोई कीड़े मकोड़े ना हो साथ, जैसे बिच्छू वगैरह नमी में आ जाते तो ज़रूर ध्यान रखें आप। अगर फनैल का पोचा लगाते तो कभी भी नहीं आएंगे अंदर। तो गाइस आज की वीडियो थी मेरी पाम के प्लांट्स पर, मनी प्लांट पर और एलोवेरा पर। मिलती हूँ मैं नए टॉपिक के साथ अगली बार अच्छी सी वीडियो लेकर के। तो मेरे चैनल को मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Bye bye guys. और इन प्लांट्स में एक बात मैं बता दूं कि धूप लगाने की भी ज़रूरत नहीं होती है। वैसे तो अंदर कमरे में आ ही जाती है, अगर कभी कभी लगानी भी आपने तो छोटे छोटे गमले उठा के ज़रूर धूप लगाएं बाहर। जैसे अंदर आती है तो फिर ज़रूरत ही नहीं है, वैसे तो ज़रूरत नहीं होती इन प्लांट्स को धूप की।